हेलो दोस्तों, मैं हूँ राकेश राठौर और स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम टाइम टेबल के बारे में बात करेंगे कि आईटीआई का जो टाइम टेबल होता है वो इस प्रकार से आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। यहाँ पर फर्स्ट में अगर हम देखेंगे तो serial number, date, day, time of shift कौन कौन सी है, उसके बाद में ट्रेड, फिर trade two year duration, trade year duration, यानी कभी कभी दो पेपर भी होते थे, यानी एम्प्लॉयबिलिटी और मैथ्स का अलग से पेपर होता था, उसी प्रकार से ये टाइम टेबल दिया गया है। तो आप इस वीडियो में पूरे अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आपको ये भी जानना है कि आपकी ट्रेड कब हो सकती है एग्ज़ाम। तो यहाँ पर टाइम टेबल जो है कि दो तारीख से लेकर बारह तारीख में हर एक अलग अलग ट्रेडों का पेपर होने वाला है। तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका पेपर कब है। इसके लिए आप पूरे वीडियो में बने रहें तो आपको आपके डेट के बारे में पता चल जाएगा। जैसे दो तारीख की हम बात करें तो यहाँ पर एग्रो प्रोसेसिंग, बेकरी, फिर desktop publication operator, fashion designing, food bakery, internal एवं things, multimedia, sewing technology, solar technician, stenographer, travel, tool and die, carpenter, instrument mechanic, draftsman, industry painter, machinist, mechanic auto body, machinist auto body mechanic, two three wheeler और fire wireman, electronic mechanic, plumber, surveyor, turner, fire technology and industrial safety management and stenographer का पेपर दो तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में होने वाला है। वही दो तारीख को सेकंड शिफ्ट में, फर्स्ट शिफ्ट में ड्रोन टेक्नोलॉजी का भी पेपर होगा। वैसे ही हम अगर बात करें कि दो तारीख को थर्ड शिफ्ट में जो पेपर होने वाले हैं वो होने वाले हैं। थर्ड शिफ्ट में भी यहाँ पर अगर हम देखें, पहले हम दो तारीख को सेकंड शिफ्ट में stenographer, air refrigeration and air conditioner operator और technician, technician medical, computer hardware and networking और स्टेनोग्राफर का होने वाला है पेपर। फिर दो तारीख को ही अगर हम थर्ड शिफ्ट की बात करें तो यहाँ पर electronics mechanic, fire technology, mechanic tractor, computer hardware and networking, milk and milk product का पेपर होने वाला है, जो कि एक साल के कोर्सेज हैं। वैसे ही हम बात करें तीन तारीख को, तो तीन तारीख को कंप्यूटर वालों के बच्चों के पेपर होने वाले हैं। फर्स्ट शिफ्ट में भी computer operating and programming assistant, फिर सेकंड शिफ्ट में भी कंप्यूटर ऑपरेटिंग एंड प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, फिर तीन तारीख को थर्ड शिफ्ट में भी कंप्यूटर ऑपरेटिंग प्रोग्रामिंग असिस्टेंट और सिविल वाले बच्चों के पेपर है। तो आप ध्यान में रखें, अगर आपने कोपा कर रहे हैं तो आपका पेपर तीन तारीख को होने वाला है। वो कौन से शिफ्ट में होगा वो आपके एडमिट कार्ड पर दिखाई देगा। चार तारीख में हम बात करें तो चार तारीख में यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चों की एग्जाम होने वाली है। तो चार तारीख की तीनों शिफ्ट में, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट में यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन वालों की बच्चों की एग्जाम होने वाली है, फर्स्ट ईयर वालों की। यानी आपका अगर इलेक्ट्रीशियन है एस सी वी टी से तो आपकी एग्जाम चार तारीख को होने वाली है और आपके एडमिट कार्ड पे और ज़्यादा मेंशन रहेगा। अब हम बात करेंगे पाँच तारीख को, तो पाँच तारीख को फिटर वाले बच्चों की एग्जाम होने वाली है। फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में फिटर वालों के बच्चों की एग्जाम जो है पाँच तारीख को है, फर्स्ट ईयर वालों की एग्जाम है पाँच और पाँच तारीख को, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में। तो हो सकता है कि कुछ बच्चे फर्स्ट में आए, कुछ सेकंड में आए, तो अपने एडमिट कार्ड पर विशेष ध्यान रखें सेंटर और समय का और शिफ्ट का।
वैसे ही हम बात करें पाँच तारीख को थर्ड शिफ्ट में डीजल मैकेनिकल वालों के बच्चों की एग्जाम होने वाली है, यहाँ पर पेपर फर्स्ट वाला होगा। तो हो सकता है ये कौन से बच्चे हैं, यानी अठारह उन्नीस बीस, जो हमारे पास बहुत सारे बच्चे हैं, तो कौन से आपका बिल्कुल ध्यान रखना है कि कब होने वाला है। तो पाँच तारीख को डीजल मैकेनिकल वालों बच्चों की एग्जाम है। वैसे ही हम बात करें छः तारीख को, छः तारीख को भी डीजल मैकेनिकल की एग्जाम है। तो यहाँ पर शिफ्ट भाई फर्स्ट शिफ्ट में भी डीजल मैकेनिकल है, थर्ड सेकंड शिफ्ट में भी डीजल मैकेनिकल है और थर्ड शिफ्ट में छः तारीख को डीजल मैकेनिकल प्लस वेल्डर वाले बच्चे भी यहाँ पर बैठेंगे। अब ये कौन से ईयर के बैठेंगे आप इसको ध्यान में रखना है। फिर हम बात करेंगे कि आठ तारीख को भी वेल्डर वाले बच्चों का फर्स्ट शिफ्ट में वेल्डर का है, सेकंड शिफ्ट में भी वेल्डर और मैकेनिक मोटर व्हीकल का है। यहाँ पर आठ तारीख को मंडे के दिन थर्ड शिफ्ट में welder, mechanic motor vehicle, diesel mechanic, यानी यहाँ पर डीजल मैकेनिकल वालों बच्चों के भी फिर से एग्जाम है। तो यहाँ पर अलग अलग ईयर वाले बच्चों के भी एग्जाम है, तो आपको विशेष ध्यान रखना है। नौ तारीख की हम बात करें तो यहाँ पर <clears throat> जैसे electrician, electronic mechanic, fitter, mechanics, mechanic diesel, plumber, welder और फर्स्ट पेपर पेपर सेकंड भी होने वाला है इनका। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि 2018 में पैटर्न अलग था, वहाँ पर अलग अलग प्रकार से पेपर होते थे, जैसे वर्कशॉप और ड्राइंग का पेपर अलग होता था और एम्प्लॉयबिलिटी और थ्योरी का पेपर अलग होता था। तो यहाँ पर इनके भी पेपर हो सकते हैं, तो आपको आपके एडमिट कार्ड पर विशेष ध्यान रखना है। नौ तारीख की हम बात करें तो draftsman civil, draftsman mechanics, electronics, fitter, machinist, mechanic tractor, mechanic diesel, turner, surveyor और ये वाले भी हो सकते हैं। तो ये कौन से ईयर के बच्चे यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे वो आपको एडमिट कार्ड पर ध्यान रखना है। तो आपके लिए अगर हम देखे जाएँ तो यहाँ पर सात, छः, सात, आठ, नौ तारीख तक फिटर के बच्चों का पेपर हो सकता है। तो डीजल मैकेनिकल वालों बच्चों का छः तारीख को लगभग पेपर छः, सात और छः तारीख को और आठ तारीख को डीजल मैकेनिकल वालों बच्चों का पेपर है। वैसे हम बात करें दस तारीख को, तो दस तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में हमारे draftsman mechanic, mechanic, machinist, refrigeration, surveyor, ये सेकंड ईयर वाले बच्चों के है, टर्नर, वायरमैन, फिटर, यानी यहाँ पर दस तारीख से सेकंड ईयर की बच्चों की एग्जाम स्टार्ट यहाँ पर हो गई है। दस तारीख को अगर हम सेकंड शिफ्ट में बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल और फिटर वाले बच्चों का पेपर है। थर्ड शिफ्ट में भी फिटर वाले बच्चों का पेपर है। यहाँ पर फिटर वाले जो बच्चे हैं सेकंड ईयर वाले, उनकी एग्जाम दस तारीख को होने वाली है। वहीं हम ग्यारह तारीख की बात करें तो इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चे जो सेकंड ईयर में हैं उनका पेपर होने वाला है यहाँ पर ग्यारह तारीख को। ग्यारह तारीख को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट में सेकंड ईयर वाले बच्चे इलेक्ट्रिशियन के एग्जाम देंगे। वहीं हम बात करें बारह तारीख को, तो बारह तारीख को भी सेकंड ईयर के draftsman civil, electronics, electronics mechanical, fitter, mechanic motor, turner, electrician, fitter, instrument, machinist, तो यहाँ पर अलग अलग प्रकार के बच्चे यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। तो आपको अगर आपको देखना पड़ेगा कि आपका एग्ज़ाम किस डेट में है, तो फीटर सेकेंड ईयर वालों बच्चों की एग्ज़ाम मैक्सिमम दस तारीख से लेकर ग्यारह, बारह या तेरह तक में आपका कभी भी दस, ग्यारह, बारह में आपका कभी भी एडमिट कार्ड आ सकता है।
कौन सी एडमिट कार्ड पे कौन सी डेट है <clears throat> उसमें आपको दिखाई देगा। मगर कंफर्म है कि आपकी दस तारीख को फिटर वालों सेकेंड ईयर की एग्ज़ाम होने वाली है और फर्स्ट ईयर वालों की बच्चों की एग्ज़ाम पाँच तारीख को होने वाली है। तो विशेष ध्यान रखिए, अपने एडमिट कार्ड जब भी कॉलेज में आए तो वहाँ पर जाके समय और शिफ्ट का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि एडमिट कार्ड पे हो सकता है कि आपके बच्चे, आपके जो है साथी हैं, दस तारीख को उनका भी पेपर हो, बाकी हो सकता है कि कोई सेकंड शिफ्ट में हो, कोई फर्स्ट शिफ्ट में हो, तो शिफ्टों का ध्यान ज़रूर रखें, अपने एडमिट कार्ड को विशेष करके ध्यान रखें और कहाँ पर सेंटर है इसका भी विशेष ध्यान रखें। ये सेंटर अभी तक कहीं पे पता नहीं चले हैं, वो आपको एडमिट कार्ड पे ही पता चलेंगे कहाँ पर सेंटर होने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आपके दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।